व्लकॉम एप्रिवन दिस आनि रे फ्राम मसल क्लिनिक इन तर्स एपिसोड विल डिसकस बेस्ट हेर केर रूटीन लेट्स रोल देंट्रो जब बात आती है बालो की तो हम इस चीज को नेगलेट करते है इस वजह से आपने देखा होगा यूथ में बहुत जादा बॉलनेस आजकल फैल गया साथी में उनके बाल भी सफेद हो रहे है तो आज मैं आपको कुछ हेर केर रूटीन के बारे में बताऊंगा जिसको अगर आप अपने लाइप में इंप्लिमेंट करेंगे तो आपके बाल हमेशा अच्छे रहेंगे ना त स्टार्ट करते हैं आपको वीक में दो से तीन बार हैर ओल अपलाई करना चाहिए और जब भी आप हैर ओल लगाएंगे तो उसको पास से दस मिनट तक अच्छे सम मस्ताज करिए जिससे आपके स्कैल्प सारा ओल अब्जॉब कर लेंगे और उसके नरिश्मेंट के लिए ब प्रेस अलमंड ओल या फिर ओली ओल आप यूज़ कर सकते हैं जिससे आपके हैर हमेशा चाहिए अब जो सेकंड टिप है जब रात भर आपने ओल लगा के छोड़ दिया तो मौनिंग में किसी भी माइड शैंपू से अपने हैर को वाश करिए लेकिन एक चीज का ध्यान बालों को टावल से ड्राइ करते हैं तो उसको जोर से रब मत करिएगा बिकाज जब भी आपके बाल गीले रहते हैं तो उनके जो रूट्स रहते हो वह काफी कमजोर रहते हैं इस वजह से आपको हैरफॉल फेस करना पढ़ सकता है तो अपने टावल को धीरे धीरे हो जाते हैं साथ ही में उसका ब्लेट फ्लो भी बढ़ जाता है इस वजह से अगर आपको हैर फॉल की प्रॉबलम है तो वह सारी प्रॉबलम ठीक हो जाएगी तो कुछ अच्छे डर्मा रॉलर के लिंक में अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जिससे आप डारेट प पिल जिसको आप मिक्स करके अपने बालों में जब भी आपको होल की जरूरत इसको लगाई है बहुत अच्छा स्टाइलिंग होगा साथ ही में आपके बालों को भी नरीश करेगा अब जो नेक्स पॉइंट है अगर सच में आपको अच्छे हैर चाहिए तो सिब उपर- अब जो नेक्स टेप है आपको 15 डेज में एक बार हैस्पा जरूर करना चाहिए लेकिन गाइज मैं आपसे नहीं बोल रहा कि किसी भी सलों में जाके बहुत सारे पैसा खर्चा करके आप हैस्पा करिए आप घर पे भी हैस्पा कर सकते है इसके लिए बहुत इजी से इंग् तो उसको भी आट कर सकते हैं यह सारी चीजे लेकि आपको एक मिक्सी में एक करना है थोड़ा सा पानी डालके इसको अच्छे से मिक्स करना चब इसका पेस्ट बन जाए कुछ ऐसा घृन कर कर लिगा ए और इसको आप अपने सारे बालों में अने भालों में रहा के रखिए and साथी में उसके बाद कोम करिए ताकि जो भी material आपने बनाया हुआ है वो अच्छे से आपके scalp में लग जाए and इसको 45-60 मिनिट तक अपने बालों में रहन दीजिए and इसके बाद कोई से भी steamer से आप अपने बालों को steam करिए जिससे आपके scalp के pores खुल जाए अगर आपके बाद steamer नहीं है तो एक bucket में गरम पानी डालके भी आप steam ले सकते है जो भी बहुत effective होता है and जब आपने ऐसा कर लिया उसके बाद आप ठंडे पानी से अपने बालों को धुईए and every 15 days में अगर आप ये pack लगाएंगे तो आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे अब last but not the least आपको मन्त में एक बार haircut जरूर कराना चीए I know सारे salons बंद है इस वज़े से मैंने एक self haircut का वीडियो बना दिया है तो i button में उसका link दे दूँगा जिससे आप अच्छे से haircut कर सकते and guys अगर आप proper तरीके से hair care कर रहे है तो haircut भी एक important factor है इस वज़े से month में एक बार जरूर haircut करिएगा so guys अगर आप अच्छे से ये सारे tips follow करेंगे तो आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे and इसके बारे में आपको ज़्यादा कुछ जानना है यूटीब चानल कीप पंपिंग स्टेब्लेश्ट